तोगा इजी आर्स वागत है आप सभी लोगों का एक नए वीडिमेंड आज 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 को हम लोगों दोबारा से स्पाइडर फाइटर 3 के साथ जिराज की वीडियो इतनी ज्यादा स्पेशल होने वाली है कि भाई बहुत ज्यादा मज़ा आने वाला है आज भाई हम लोगों दो ऐसे चैलेंज करने वाले हैं जिनको करने के बाद भाई अपने को पता चल जाएगा कि अपने गेम का सबसे ज्यादा बहतरीन कैरेक्टर कौन सा है दो चैलेंज होने वाले हैं जिसमें से आर पहला चैलेंज होने वाला है only one attack मतलब यार इस चैलेंज में हम लोग जितने धेर सारे अपने अटेक के बटन है ना तो सभी का यूज नहीं करेंगे केवल एक ही टाइप के अटेक का यूज करने वाले तो यह जो बटन देख रहो ना भाई हाँ यह वाला मेन बटन भाई इसको भाई हम लोग होल्ड करके जो सबसे कम टाइम में अपना फीज़ डिलीवर करेगा वाई विनर होने वाला है तो यह दो भाई अपने चैलेंज होने वाले हैं आप लोगो को समझ में आ गया हो गया अब यह आप लोग बोले गया केड़ी बाई आपने को कैसे पता चलेगी तो टाइमिंग के लिए भी को एक ही टाइप के अटैक का यूज करना पड़ेगा मतलब यह आला जो बटन देख रहा हो ना किवल इसी का यूज हम लोग करने वाले हैं तो आज अब बाई चलते हैं अपना चैलेंज कौन जीता है आज का चलो यार स्पाइडर फाइटर से स्टार्ट करते हैं अपना ट भॉटा राउंड होगा ना उस बंदों को फाइदा मिल जाएगा तो यह भाई हम लोगों ने सेटने किया है जो परेक्टर जिसमें आज आजाएगा उसको फाइदा मिल जाएगा इसलिए भाई देखते हैं रुप जा भाई खतम क्या रखसर वाई साब बाई सेकेंड में खतम कर दिया इसने अपना राउंड यार भाई इतने जल्दी गाई चलो भाई अपने स्पाइडर फाइडर का तो काम हो चुका है अगला यह हल्क देखते हैं यह अपना राउंड कितने टाइम में खतम करता है चलो ओ भाई यह भाई घातक है भाई मजा आएगा रुप ज सभी की ऐसी की तैसी कर रही है और इस्पाइडर फाइटर ने भाई 20 सिकंड में अपना राउंड खतम किया था तो रुप जाओ बेटा तुम्हारी ऐसी तैसी आज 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 तू भाग रहा है आए गया भाई चलो ठीक है दो बार मारने पर मर रहे हैं भाई रुप ज निकाला है चलो आज भाई अभी बारी है अगले करेक्टर की जो है डे डेक्स तो आज भाई चलते हैं देखते हैं यह कितना टाइम लेता है आज उपर चलते हैं एड़ पांच बंदे या इसको त्पाइदा हो गर ले तेरी भाई घातक है यार बहुत सही भाई होल्ड इसने भी लिए यार बाई यार इसने तो बराबरी कर लिए अपने स्पाइडर फाइटर से यह तगड़ा सीन था वाई चलो ठीक है अपने दोनों करेक्टर बराबर हो चुके अब बारी कैप्टन अमेरिका की चलो बाई टाइमर ओ भाई शुरू हो चुका टेरी है चिकते हमसे पंगा बेट है कैप्टन अमेरिका सबसे नंबर वन प्याय गबबट यार इस पर बॉस आ गया है इसलिए कैप्टन अमेरिका ज्यादा टाइम लेने वाला है मेरे को मालूम है वाई क्योंकि अपना बॉस आगया भाई इसको मारना थोड़ा सा हाड है बट रुग जो बाई 30 सिकेंड हो गए अपने चल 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 निकल तेरी मर्जा भाई बाई यार 34 सिकेंड का टाइम लगा अपने कैप्टन अमेरिका को बाई यार काफी ज्यादा टाइम ले लिया इसने चलो एक और लास्ट करेक्टर अपना बचा हुआ है जो की है अपना आइरन मैन और दे कितना ज्यादा घातक सोट है यार बहुत ज्यादा दिनों के बाद भाई मैं इसका यूज कर रहा हूं निकलो तुम्हारी बेड़े ऐसी की तैसी और यह लोग भाई अटेक कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि अपना जो आयन मैन है वह बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग हो चुका है टीक है खाले गया वाई दो बार में मर रहा है बंद्री बाई दो सी तीन बार लग जा रहा है तो रुक जाओ ये लाशन बंद गया नए यार भाई यार भाई रुक जा रुक जा 33 सिकंड का टाइम ले लिया यार मेरो को लगा भाई अपना आयन में जी जाएगा बट यार अपने दो करेक्टर बहुत आगे निकल चुके हैं पहला तो डेडेक्स है दूसरा स्पाइडर फाइटर है अप गाई अपना सुरू हो चलते हैं तो सबसे कोई करता है कोई अटाइम कोई रिसक नहीं लेना में आराम से सचल पहला फीजा और रहु दो जो बंदे भाई 2 पिज़ा डिलिवर वाला CHANCE में आ गए न तो उनकी तो भाई चांदी ही चांदी हो जाएगी क्योंकि हम लोग ने भाई ये सेट करके नहीं रखा है कि कितने पिज़ा डिलिवर कर दें तो जिसके चांस में भाई जितने पीज़ा आएंगे उसको उतना करना पड़ेगा बट लेकिन रुख जो भाई 33 सिकंड हो चुके हैं रुख जो रुख जो रुख जो भाग एरा भाग एरा भाई क्योंकि तेरे को जीतना है क्योंकि पहला वाला चैलेंज तो तू हार चुका है अपने को देखा था भाई 41 सिकंड हम लोगों ने लिया था इस पर चलो भाई अपने आरन मैन ने 41 सिकंड में अपना पीज़ा डिलिवर किया है अब चलते हैं भाई अपने निक्स्ट करेक्टर की तरफ हलक है भाई अपना नेक्स्ट करेक्टर अब ये तो भाई बहुत टाइम लेगा मेरे को लगी रहा है एक तो ये भाई चड़ नहीं पाता बिल्डिंग में नहीं चड़ जाता लेकिन भाई इसकी चाल बहुत ज़्याद धीमे मेरे को लग रहा है रुख जाओ पीज़ा उठाते हैं चलो टाइमर सुरूओ चुका है और देखते हैं भाई अपना हलक कितना आ भाई पास गया तेरी ऐसी कितैसी भाई ओ भाई क्या तगड़ी वाली जम्प मार रहा है भाई अपना करेक्टर रुख जाओ रुख जाओ यार भाई तीन पीज़ा डिलिवर करने हलक को तो देखते हैं भाई पहला हो गया और भाई दूसरी बिल्डिंग में ओ यार कितनी भारी जम्प मार रहा है यार ये भाई आनमेन से कम टाइम लेगा क्या यार भाई आनमेन ने भाई लगभग 41-42 सिकंड लिया था ये भाई कम टाइम लेगा मेरे को लग रहा है भाई मैं तो फरजी वाड़ा सोच रहा था मैं सोचा ये बहुत जादा टाइम लेगा डेड़ दो मिनट लेकिन भाई यार 40 सिकंड में दो पीज़ा डिलिवर कर दी हलक ने बहुत ज़्यादा सही वाला यार इतनी ज़्यादा उम्मीद नहीं थी इससे मेरे को रुक जा रुक जा रुक जा भाई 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 पहुंच जा पहुंच जा यार गाईस पचास नहीं क्यावन सिकंड लगा दिये हल्क ने यार काफी कम टाइम लिया था बर चलो अभी पहली पोजीशन पर पीज़ा डिलिवरी के मामले में अपना भाई एन मैन है अब बारी है डेडक्स की और देखते हैं भाई इसने पहले वाले चलेंज में तगड़ा वाला जलवा दिखाया था एंड 22 सिकंड में पहला वाला चलेंज इसने बराबर किया था स्पाइडर फाइटर के साथ तो चलो देखते हैं क्या पीज़ा डिलिवरी में अपना डेडक्स बाजी मार पाता है की नहीं क्योंकि अभी बराबरी तो भाई ये कर लिया इसको जीतने के लिए भाई थोड़ा कम टाइम लेना पड़ेगा अब 41 सिकंड में तो अपना आयन मैंन ने किया था डिलिवर ये करेक्टर भाई में पहली बार यूज कर रहा हूं वीज़ा डिलिवरी के लिए रुप जायार भाई चड़ेगा कैसे चड़गे चड़गे भाग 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 मिलखा भाग भाग यार बहुत ज्यादा अब यहां तक है रुप जो भाई सब्सक्राइब अपने को जाना कि दर यार अच्छा वॉली बिल्डिंग में जाना था ओव भाई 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 अपना टाइम वेस्ट हो गया यार दस बारा से कंड़ो चलो कोई दिक्कत नहीं है और आम सबाई अपने को तीन को पीज़त डिलिवर करने इस सभी आई यह सब्सक्रानाता बाई उदर चड़ना था और यार भाई रूक ज्ञ गरबड वहें अडे में अपने कर्मों अब्दय करूंद पीज़र दिलिवर करेंगे हम उभाई ये नेकर पएगा आज ये स्पाइडर फैटर को लेते हैं आड़ आगर इस्पाइडर फैटर ने अपने पास भाई बहुत कम टाइम में लगए ठाइश सिकंड है अगर तीनों पीज़र डिलिवर कर दी अपने इस पाइडर फाइटर तो भाई ये आ जाए का पहली पोजीशन पे क्योंकि अभी तक भाई पहली पोजीशन पे पीज़ डिलिवरी में अपना आयन मैन था जो भाई लिया था एक तालिस सिकंड तो रुख जो रुख जो भाई यार भाई रुख जो बहुत कम टैम है यार या भाई अब जट पर आ गई बात इस पाईडर फाईटर का भाई ये तो धन्दा ही था एंड रुख जो रुख जो तीन दो एक एंड टन ओ भाई यार पीज़ डिलिवर हो गया एंड भाई यार इस पाईडर फाईटर आ चुका है पहली पोजीशन पे बहुत घातक भाई लगबग 28-37 सेकंड लिए अब बारी है अपने कैप्टन अमेर का चचा की और देखते हैं क्या अपना कैप्टन अमेर का तोड़ पाता है अपने स्पाईडर फाईटर का रिकर्ड की नहीं चलो भाई टाइमर इस्टार्ट हो गया और फाइदा मिल गया भाई यार कैप्टन अमेरिका को फाइदा मिल गया इसको दो ही पिज़र डिलिवर करने है भाई भाई बाजी मार ले गया अपने कैप्टन अमेरिका रुक ज़र रुक ज़र चलते हैं भाई 12 सेकंड में एक पिज़र डिलिवर भाई अपने को जीतने का लेकिन भाई कैप्टन चचा ने थोड़ी से दिक्कत कर दी एंड भाई यार 38 सेकंड लगा दिये पिजट डिलिवरी में भाई यार जीत जाते भाई लेकिन थोड़ा सा गिलिच मेरे को लगा बीच में हो गया था यार गाई तो चलो यार फाइनली भाई अपना रिजल्ट निकल चुका ही एंड पहले राउंड में जो हम लोगों ने पहला चैलेंज किया था उसमें अपने दो विनर निकल के आए हैं जिसमें से पहला विनर है स्पाइडर फाइटर एंड दूसरा है डेडेक्स क्योंकि उन दोनों ने ही भाई 22 सिकेंड में अपना चैलेंज कंप्लीट किया था तो वो दोनों भाई बराबर के टक्करी हैं इसलिए दोनों विनर हैं दूसरे चैलेंज में बाजी मारी है अपने स्पाइडर फाइटर ने क्योंकि उसने अपने डेडेक्स का आधा छोड़ा हुआ चैलेंज एकसेप्ट किया एंड लगभग 28 से 29 सिकेंड में पीज़र डिलीवर कर दिया तो भाई कुल मिला कि अपने दो करेक्टर बहुत ज़्यादा शांदार इस समय करेक्टर इस समय पाईटर छोड़ा हुआ